फास्ट फूड करने ओफिस में अधिक समय तक बैठने और बाजार का तेल वाला भोजन करने तता अन्यकानों से मोटापा जो है वजन जो है बढ़ जाता है जिसे कम करने के लिए हम कई जतन करते हैं यहां तक कि हम डाइटिंग करना भी शुरू कर देते हैं लेकिन डाइटिंग शेरीर के लिए काफी हानिकारग होती है अगर हम डाइटिंग में अप्रियाप्त भोजन लेते हैं तो यह हमारे शेरीर के लिए कई समस्याएं पैदा कर सकता है शेरीर को कमजोर तक कर सकता है तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि डाल चीनी का प्रियोग कर कैसे वजन पर काबू पास सकते हैं हमारी यहाँ डाल चीनी का उप्योग हर गर में मसाले के रूप में किया जाता है स्वाद में मीठे इस मसाले में एंट्री इंफ्लेमेंटरी गुण होते हैं जो ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है, साथी रिद्धई के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ऐसे इसके कई सकारात्मक तक्ति हैं जो बताते हैं कि डालचीनी बढ़ते हुए वजन में काफी लाबदायक होता है। एक स्टडी के अनुसार अगर डायबिटीज का रोगी डालचीनी का प्रियोग करता है तो वे उसके लिए फाइदा करती है। इसे आप ओशेदी की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे वेक्ती जिनके शेरीर में रग्त पतला हो या ग्लुकोस कम होने की शिकायत हो तो वे डालचीनी का प्रियोग कर सकता है। डालचीनी और शेहद का तालमेल जो है ये वजन को कम करने में काफी सहयक होता है। शेहद में मिलने वाला फ्रक्टोस वजन गटाने के साथ ही उर्जा के इस्तर को बनाए रखता है। ये अतरिक चर्बी को गटाने वाले हार्मोन की मातरा को बढ़ा देता है। साथी डालचीनी मोटाबलिजम को सक्रिय करता है जिससे कैलोरी ज़्यादा बर्ण होती है। तो चलिए जान लेते हैं शेहद और डालचीनी के प्रियोग से आप कैसे वजन पर काबू पा सकते हैं। पहला है डालचीनी को बारिक पीस कर इसे शेहद के साथ खाएं। ये वजन को कम करने में घटाने में काफी मदद करता है। वजन घटाने के लिए आप डालचीनी, शेहद और पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। पानी को अच्छी तरह उबाल लें और उसमें समान मातरा में शेहद और डालचीनी मिलाएं। इस पानी को खाली पेट लेने से कुछी हपतों में फर्क महसूस होता है। थड़े बढ़ते वजन को रोगने के लिए निम्बू का रस भी काफी अच्छा फाइदे मंद माना जाता है। शेहद और डालचीनी के साथ अगर आप निम्बू के रस को मिला कर नियमित उपियों करते हैं तो दूगुना फाइदा मिलता है। साथ ही ये कॉलेस्ट्रोल के लेवल को भी संतुलित बनाए रखता है। फूर्थ है अगर आपको चाय पीने का शोग है तो अब आप शेहद और डालचीनी वाली चाय भी पी सकते हैं। इसके लिए एक कप पानी में एक चमच डालचीनी पाउडर डाल कर इसे अच्छी तरह उबा लें। फिर उपर से शेहद मिला कर पी सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये भी मोटापे की समस्या में काफी फाइदा देता है। फिर ये तो हम सभी जानते हैं कि मोटापे को दूर करने के लिए ग्रीन टी का भी प्रियोग किया जाता है। लेकिन अगर इसमें शेहद और डालचीनी मिला दी जाती है तो ये आपके मोटापे के लिए काफी अच्छा शाबित होता है। तो दोस्तों ये हैं मोटापे को कम करने के लिए डालचीनी के कुछ प्रियोग अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमारा चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद